प्राइब कर दिया है और उसको दो दिन में अम लोग ने टार्गेट रखा है कि जो भी गंदगी पटना में फैली थी उसको दूर कर दें नमस्कार आप देख रहे हैं लाइफ सिटीज में हूँ आपके स्ताश शिवम पिछले सफता भर से पटना नगर्णिगम के सफाई कर्मी हरताल पर थे ऐसे मैं आपको बता दे कि कल पटना उचने आले ने यह निर्देश दिया सभी सफाई कर्मियों को कि वह अपने काम पो ल पूछ कहना है पहले आप वह सुनें तेकि माने उचनेयले में इस मामले को रखा गया तो माने उचनेयले ने सभी करमचारियों को काम पर लोटने का निजेश दिया है साथी नगरपालिकाओं को और विबाग को भी डिरेक्शन दिया है कि जो भी उनकी मांग है उन पर एक पटना नगर निगम में तो चूकी स्थाई कर्मियों को सभी फैसिलिटी जो एक सरकारी कर्मचारी को मिलती है वह पहले से ही मिल रही है जबले ही वह एसेपी का लाब हो सेवन पे कमिशन का लाब हो यह अन्य जो पेंशन इत्यादी के मामले रहते हैं वह पटना नगर पर तो नुक्ति हो सकती है लेकिन समू घह के जो पद हैं वो समाथ हो गए है तो उसमें राजय सरकार के इस तरफ पर उसका में लोग काम पर वाफस लोगता है पटना नगर निगम में तो जो वेतन है दैनिक वेतन भोगियों को वो चार सो रुपया दिया जाता है इसके अलावा जो पैसा हो तो हम लोग जमा करते हैं तो 467 रुपीज हो जाता है पर डे का 26 तो जो 291 के अराउंड है मिनिमम वेड उससे लगबग 500 रुपय जादा ही अम अब चुकी कल रात से ही प्याराम कर दिये हैं और उसको दो दिन में आम लोग ने टार्गेट रखा है कि जो भी गंद की प्रटना में खाली ती उसको दूर कर दें और फोगिंग चुना ब्लीचिंग के जादी की जो भी व्यस्ता हैं वह उम लोग सिनिशित कर दें तो लेकिन के अलावा जो प्रोस्टिंग या किसी प्रगार्ग एक्शन दिया लिए उस पर कोट ने गाई उस पर आप लोग सानुबल गुरो विचार कीजिए और राधर उसको विड़रो करने कुश्ट तो आपने साफ तोर पे सुना पत्ना नगंडियम के आयूक्त झाल पर पत्ना नगंड निगम वापस लेगा वहाला बने रहा हैं अगर आपने चानल को सब्सक्राइब किया है तो जल्ट-स-ब सब्सक्राइब की लिए धन्यवाद